आज के वीडियो का टॉपिक है import export code number, import export license, import export certificate या आईईसी नंबर या IEC code. इस तरह से अनेक अनेक नामों से इसे जाना जाता है और ये एक इम्पोर्टेंट रजिस्ट्रेशन डॉक्यूमेंट है। इसका पर्पज जो है कि ये अगर नहीं होता है तो आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट नहीं कर सकते हैं दोस्तों। जैसे कि आपके पास पैन होना जरूरी है, अगर आप इनकम टैक्स पेयर है तो आपको पैन के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। आरटीओ, अगर ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है तो आप आ, गाड़ी नहीं चला सकते हैं। तो इसी तरह ये अगर आपको इंपोर्ट एक्सपोर्ट करना है तो ये लाइसेंस आपके लिए अनिवार्य है। तो ये लाइसेंस कौन इशू करता है, किस तरह का लाइसेंस होता है, क्या फॉर्मेट रहता है, कितना डिजिट का इसका नंबर रहता है, वैलिडिटी क्या रहती है इसकी, बेनिफिट्स क्या होते हैं इसके, अगर हमारे पास ये लाइसेंस है तो हमें क्या क्या बेनिफिट्स हो सकते हैं, और ये लाइसेंस होने के नहीं होने के बाद हमें क्या डिसएडवांटेज हो सकता है, कौन ये लाइसेंस लेने के लिए प्रतिबद्ध है, मतलब मैंडेटरी है, किसको मैंडेटरी है, और कौन अथॉरिटी जो है कि ये लाइसेंस के लिए एग्जेम्प्टेड है। इसके अलग-अलग किस तरह से ये लाइसेंस लेने के लिए हमें अप्लाई करना पड़ता है, कितने पीरियड में लाइसेंस आपको मिल सकता है, और कौन से तरह के डॉक्यूमेंट्स आपको ये लाइसेंस एप्लीकेशन के साथ देने पड़ते हैं। इस तरह के सारी बातें हम ये वीडियो सेशन में डिस्कस करेंगे दोस्तों। चलिए दोस्तों, फर्स्ट हम कि कौन अथॉरिटी है कि इसको या ई कोड लाइसेंस इशू करवाता है, तो उसका नाम है director general of foreign trade. Director general of foreign trade ये मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अंडर काम करने वाली EXIM import export trade regulating authority है इंडिया की, जो कि सारा इंपोर्ट एक्सपोर्ट के डायरेक्टिव जो है ये through director general of foreign trade के द्वारा इश्यू होते हैं। इसके द्वारा बहुत सारे नोटिफिकेशंस इश्यू होते हैं, सर्कुलर्स इश्यू होते हैं, पब्लिक नोटिसेस इश्यू होती है, गाइडलाइंस इश्यू होती है। तो ये अथॉरिटी है कि जो इंडिया के जो भी पर्सपेक्टिव एक्सपोर्ट और इंपोर्ट करने के लिए एंटरप्रेन्योर्स इंटरेस्टेड है उनके लिए लाइसेंसेस इश्यू करवाती है दोस्तों। ये लाइसेंसेस किस तरह से होता, होता है दोस्तों? तो ये लाइसेंसेस इस तरह से होता है। ये फॉर्मेट है लाइसेंस का, इसमें सभी चीजें इंक्लूडेड दोस्तों। पैन नंबर इंक्लूडेड है, आपके register office, corporate office, branch offices, और ये टेन डिजिट कोड नंबर रहता है दोस्तों, देखो, और ये पैन बेस नंबर रहता है। तो ये इसकी खासियत हो गई दोस्तों कि अगर ये आपके पास है तो आपको बहुत सारे बेनिफिट्स जो है आपको मिल सकते हैं। क्या क्या बेनिफिट्स आपको मिल सकते हैं वो आगे, आगे चल के हम बात करेंगे। इसकी वैलिडिटी जो रहती है दोस्तों, ये परमानेंट वैलिडेटेड रहता है। अगर आप जब तक आप कुछ ब्लैक लिस्टेड नहीं हो जाते हैं या फिर आप सरेंडर नहीं करते हैं खुद, या फिर आप डीजीएफटी के द्वारा या कस्टम द्वारा आपके ऊपर कुछ एक्शन नहीं ली जाती और आपका जो लाइसेंस है ब्लॉक नहीं किया जाता, तब तक ये लाइसेंस जो है परमानेंट वैलिडेटेड रहता है। टेम्पररी पीरियड के लिए सस्पेंड हो सकता है, लेकिन ये परमानेंट पीरियड के लिए वैलिडेट हो सकता है। इसको भी केवाईसी देनी पड़ती है, बार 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 आपको और वैलिडेट करवाना पड़ता है। तो दोस्तों ये लाइसेंस जो है ये कौन किसके लिए एप्लीकेबल है दोस्तों? तो ये सभी इंपोर्टर एक्सपोर्टर जो है उनके लिए लाइसेंस एप्लीकेबल है। Proprietor organisation, private limited, limited organisations, NGOs, ये सभी के लिए एप्लीकेबल है, except central and state government authorities and departments and ministries, इनके लिए ये लाइसेंस एग्जेम्प्टेड है, बल्कि उनको एक परमानेंट कोड दिया जाता है जिसका स्टार्ट होता है जीरो वन और लास्ट टू डिजिट जो ये रहते हैं ये इनके इलेवन, ट्वेल्व, थर्टी फोर इस तरह का इनका इंडिकेशन रहता है। मतलब लास्ट टू डिजिट जो है ये आइडेंटिफाइड आइडेंटिफाइड डिजिट रहते हैं। तो ये सारे मिनिस्ट्रीज के identified digit last two digit रहते हैं, बाकी जीरो वन और जीरो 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 इस तरह का परमानेंट कोड इनको दिया जाता है। तो ये सारे मिनिस्ट्री एग्जेम्प्टेड है, लेकिन उनको परमानेंट कोड दिया जाता है। इसके अलावा बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशंस जो है कि एनजीओज है कि जिनको गवर्नमेंट ने एग्जेम्पशन दिया है इंपोर्ट करने के लिए, जो कि खुद कंजम्पशन करे अपने कंजम्पशन के लिए, या फिर पर्सनल जो है कि कुछ ड्रग्स या अदर इसेंशियल मेडिसिन जो है कि उसके लिए, उसके लाइफ के लिए इसेंशियल है, उस समय में गवर्नमेंट उसको एग्जेम्पशन दे सकती है कि without IEC that person और that entity can import any type of goods for his own consumption. तो ये हो, हो गई दोस्तों कि किन किन को इस तरह का एग्जेम्पशन प्राप्त है। तो इसके अलावा दोस्तों ये लाइसेंस जो है ये परमानेंट वैलिड रहता है। इसके लिए अप्लाई कहाँ करना पड़ता है? इसके लिए अप्लाई जो है दोस्तों करना पड़ता है डीजीएफटी के वेबसाइट पे। डीजीएफटी का जो वेबसाइट है और डीजीएफटी अथॉरिटी जो है ये जोनल बेस भी है चार जोनल ऑफिसेस है और इसके अलावा रीजनल ऑफिसेस भी है। इस तरह से रीजनल ऑफिसेस से भी आपको डायरेक्ट लाइसेंसेस मिल सकता है। तो बहुत सारे प्लेसेस पे जो है कि रीजनल ऑफिसेस है जो Joint Director General of Foreign Trade govern करता है। तो दोस्तों इस सभी तरह के इंपोर्टर एक्सपोर्टर जो है कि आप अगर मैन्युफैक्चरर एक्सपोर्टर है, मर्चेंट एक्सपोर्टर है या फिर सर्विस एक्सपोर्टर है और आप गवर्नमेंट के बेनिफिट्स लेना चाहते हैं, ड्यूटी एग्जेम्पशंस के बेनिफिट लेना चाहते हैं, तो आपके लिए ये लाइसेंस जरूरी हो जाता है दोस्तों। इसके अलावा जो परमानेंट आईसी के में जो लोग है, पीएसयू जो है पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग, उनको भी इस तरह के परमानेंट आईसी जो टेन डिजिट वाले ये दिए जाते हैं दोस्तों। तो इस तरह के लाइसेंसेस जो है कि इसकी लिस्ट दोस्तों इस तरह के इनके लिस्ट आपको दिखाई दे रही है। तो दोस्तों ये हो गई Exempted categories and mandatory categories किन को लेना है। तो इसके अलावा इसको डॉक्यूमेंट जो लगते हैं दोस्तों, डॉक्यूमेंट जो है कि एक डॉक्यूमेंट जो है कि कौन कौन से पर्सन्स जो है इसके लिए आ, ये कर सकते हैं। तो वो तो मैंने बताया कि उसके लिए आप प्रोप्राइटरी ऑर्गेनाइजेशन है, एलएलपी ऑर्गेनाइजेशन, ये सभी इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो depending upon the organisation type, proof of business identity आपको सबमिट करना है। उसके अलावा proof of address of your business identity, ये भी आपको proof of address, proof of identity, ये डॉक्यूमेंट आपको सबमिट करना है। प्रूफ ऑफ बिजनेस आइडेंटिटी मतलब registration certificate of your business, proprietary है या पर एलएलपी है, प्राइवेट लिमिटेड है, इसके रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स आपको लगेंगे। उसके अलावा proof of address of your organisation, तो वो भी एड्रेसेस जहाँ जहाँ आपके एड्रेसेस है वो आपको लगेंगे। उसके अलावा आपके यहाँ पे जो अगर आप एलएलपी है तो डायरेक्टर्स जो है उनकी लिस्ट लगेगी, डायरेक्टर की लिस्ट लगेगी, उनके पैन नंबर्स और बाकी भी डिटेल्स उनके एप्लीकेशन के लिए लगेंगे दोस्तों। इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स जो लगते हैं दोस्तों आपको, तो आपको एक तो आपको बैंक में अकाउंट खोलना पड़ेगा आपके ऑर्गेनाइजेशन का, क्योंकि आप अगर ऑर्गेनाइजेशन चला रहे कौन से भी और बाद में आप एक्सपोर्टर इंपोर्टर के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो ऑर्गेनाइजेशन के लिए बैंक अकाउंट तो आपके पास है ही, लेकिन आपके पास अगर बैंक अकाउंट नहीं है तो फॉरेक्स का बैंक अकाउंट आपको खुलवाना पड़ेगा और बैंक में जाके फॉरेक्स का अकाउंट आपको खुलवाना पड़ेगा और बैंक से एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट में आपको एक लेटर देते हैं वो ऑथराइज डीलर कोड नंबर, तो आपको बैंक एक authorise dealer code number allot करती है, उसका एक लेटर देती है कि ये ये जो एंटिटी है इनका हमारे पास अकाउंट है और ये इस तरह से यहाँ से लेके यहाँ तक आज तक इन ये अकाउंट मेंटेन कर रहे हैं और इनका डीलर कोड इस तरह से है।
इस तरह का वो आपको एक सर्टिफिकेट देते हैं। ये सर्टिफिकेट भी आपको ये एप्लीकेशन के समय में दोस्तों लगता है, उसको एडी कोड लेटर बोलते हैं। तो ये सारे जो डॉक्यूमेंट्स है, proof of address, proof of business identity और इसका एडी कोड लेटर, इसके अलावा आपके जो डिजिटाइज फोटोज जो है ये भी लगेंगे। और उसके ये सारे डॉक्यूमेंट्स के साथ आपको आजकल, पहले इतना डीएससी डिजिटल सिग्नेचर एसेंशियल नहीं था, लेकिन आजकल डिजिटल सिग्नेचर जो है ये एसेंशियल हो गया है, इसलिए आपको डीएससी कंपलसरी लगेगी। या आपके पास अगर डीएससी नहीं है तो आप आधार बेस जो ऑथराइजेशन है, क्रेडेंशियल्स आपका आधार आधार बेस जो क्रेडेंशियल्स है उसको वैलिडेट करवा सकते हैं। तो ये हो गई दोस्तों की सारी बातें कि किस तरह से हम अप्लाई कर सकते हैं, कौन से डॉक्यूमेंट्स लग, इसको लगते हैं। इसके अलावा इसके बेनिफिट्स क्या है दोस्तों, तो अगर आपके पास आई कोड है तो आपको कहाँ पे भी आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट का ट्रेड कर सकते हैं, आप ग्लोबलाइज हो जाते हैं। आपके लिए डोमेस्टिक जो बैरियर है वो, उसके अलावा आपको इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म मिल जाता है और आपका एक्सपोजर बढ़ जाता है दोस्तों। आप एक्सपोर्ट करने के लिए एक प्लेटफॉर्म मिल जाता है। इसके अलावा सेकंड बेनिफिट जो है दोस्तों, सेकंड बेनिफिट आपके लिए कि ये अगर आपके पास है तो आपको एक्सपोर्ट के इंसेंटिव जो है वो मिल सकते हैं। अगर आपको IEC code नहीं है तो आपको एक्सपोर्ट के इंसेंटिव या बेनिफिट्स जो है नहीं मिल सकते। इसके अलावा अगर ये आपके पास नहीं है दोस्तों तो आपका कस्टम क्लियरेंस रुक जाएगा। आप अगर आप इंपोर्ट करते हैं या एक्सपोर्ट करते हैं तो आपका एक्सपोर्ट हो ही नहीं सकता है, और इंपोर्ट करते हैं तो कस्टम क्लियरेंस के रुक जाएगा, आपको डैमेजेस पड़ेंगे, डिमरेजेस पड़ेंगे और डिटेंशन पड़ेंगे। तो ये सारी बातें जो दोस्तों की आपको ये अननेसेसरीली आपको एक लॉस का आ, आपको सामना करना पड़ेगा। इसके लिए आपको IEC code इसेंशियल है। इसके बाद दोस्तों है कि आपका जो भी एक्सपोर्ट इंपोर्ट का ट्रांजैक्शन होगा वो स्ट्रीमलाइन होगा, कहाँ पे भी हैसल नहीं रहेगा। और ये सभी प्रोसेस जो है आजकल ये ऑनलाइन हुई है, इसलिए आईईसी अगर आपके पास है तो आप खुद भी आपका शिपिंग बिल या बिल ऑफ एंट्री जो है ये फाइल कर सकते हैं। तो ये इस तरह का आईईसी होने के बाद के ये सारे बेनिफिट्स है, ताकि आईईसी आपके पास है तो आपको ये सारे बेनिफिट्स मिल सकते हैं दोस्तों। तो ये हो गए दोस्तों की इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड नंबर की बातें। इसके अलावा दोस्तों की फॉर्मेट्स तो आपको दिखाई दिया, और एक फॉर्मेट आपको अगर देखना है एडी कोड लेटर का तो ये फॉर्मेट एडी कोड लेटर का फॉर्मेट आपके सामने आ रहा है दोस्तों। तो एडी कोड लेटर का फॉर्मेट जो है कि आपसे आपको बैंक से मिलता है।
तो इसके अलावा दोस्तों कि आई कोड्स अगर आपके पास है तो आपकी जो बिजनेस है इसका एक्सपांशन भी आप कर सकते हो अलग अलग। तो एक ही पैन पे आप, एक ही पैन और एक ही आईसी पे आप अलग अलग जगह पे ब्रांचेस सेटअप कर सकते हो, फैक्ट्री सेटअप कर सकते हो। तो इस तरह के वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल इंटीग्रेशन आपके एक ही आईसी पे हो सकता है, एक ही पैन नंबर पे हो सकता है दोस्तों। तो ये सारे बेनिफिट जो है दोस्तों आपके पास अवेलेबल है। इसके अलावा आपको फाइलिंग ऑफ रिटर्न्स कुछ करने की जरूरत नहीं है। आई कोड आपके पास है तो इसके उसको हैसल फ्री प्रोसेस है, उसके लिए कुछ भी आपको रिटर्न्स फाइल नहीं करने पड़ते हैं डीजीएफटी को, और आपको जो भी प्रोसेस है ये इजी हो जाता है। जैसे कि आपको सेपरेट रजिस्ट्रेशंस भी लेने की जरूरी नहीं है। आप अगर मैन्युफैक्चरर एक्सपोर्टर है और मर्चेंट एक्सपोर्टर भी बनते तो, तो भी आपको सेपरेट IEC code लेने की जरूरत नहीं रहती है, आपको अमेंड करके वही लाइसेंस आपको मिल जाता है दोस्तों। तो ये सारे बातें दोस्तों कि आपको अगर आ, मालूम हो जाए तो आपका एक स्टेप जो है सक्सेसफुल इंपोर्ट एक्सपोर्ट करने के लिए ये बढ़ जाता है। तो IEC code के बारे में और कुछ बातें आप अगर हमसे जानना चाहेंगे तो हमसे आप व्हाट्सएप पे भी जुड़ सकते हैं, या फिर आप हमारे सोशल लिंक से भी आप हमें मैसेजेस भेज सकते हैं, या फिर वेबसाइट पे हमारा चैट मैसेज जो भी है उसके द्वारा भी आप हमें कम्युनिकेट कर सकते हैं दोस्तों। तो इसी के साथ दोस्तों कि हम ये वीडियो ये नोट पे समाप्त करते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो हमारे यूट्यूब चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन का बेल आइकन दबाइए, और सारे जो हमारे सोशल मीडिया पेजेस है उनको भी आप सब्सक्राइब कीजिए, फॉलो कीजिए, शेयर कीजिए और लाइक कीजिए दोस्तों। तो thanks a lot and have a great day.